हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पे। आज हम Achari bhindi बनाने वाले हैं। उसके लिए मैंने 500 ग्राम भिंडी ले ली और उसको धो के अच्छे से सुखा लिया। अब हम भिंडी को कट करेंगे, आगे और पीछे का हिस्सा इस तरीके से कट करके निकाल देंगे और एक भिंडी के दो पीसेस कर लेंगे। मैं जिस तरीके की भिंडी है उसी तरीके के आप पीसेस कर लीजिए, छोटे बड़े पीस आपको जिस तरीके से पसंद है। देखिए मैंने पूरी भिंडी कट कर ली है और कुछ इस तरीके के साइज़ में इसको कट किया है, आपकी अपनी मर्जी है। अब हम चलते हैं अपने तड़के की तरफ। देखिए इस तरीके से मैंने तड़का पहले से ही रेडी कर लिया है। एक छोटा चम्मच सौंफ, आधा छोटा चम्मच इसमें डाला है मैंने राई, आधा छोटा चम्मच जीरा, कुछ दाने साबुत धनिया के डाले हैं, आधा छोटा चम्मच मैंने अजवाइन डाला, आधा छोटा चम्मच मैंने कलौंजी ली है, इस कहीं पर इसको मंगरेल भी बोलते हैं, चार लाल मिर्च ली है मैंने साबुत, और आधा छोटा चम्मच मैंने मेथी दाना लिया है और एक चुटकी के करीब लिया है मैंने हींग। हींग ज़रूर डालिए फ्रेंड्स, उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आपके सब्जी में आएगा। चलिए अब हम गैस की तरफ बढ़ते हैं। गैस को ऑन कर दीजिए और अपनी कढ़ाई को रख दीजिए फ्रेंड्स। अब हम इसमें सरसों तेल का यूज़ कर रहे हैं, आपकी अपनी मर्ज़ी है, आप इसको रिफाइंड ऑयल में भी बना सकती हैं। सरसों तेल का यूज़ करें तो सरसों तेल को गर्म हो जाने दीजिए, तभी आप इसमें अपने तड़का ऐड कीजिए। अब हम सरसों तेल को गर्म हो जाने देंगे। देखिए हमारा तेल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें अपने मसाले ऐड कर देंगे। सारे मसालों को डाल दीजिए फ्रेंड्स और मसालों को अच्छे से हमें भूनना है, बिल्कुल इसको रेड करना है, इसका कलर रेड आ जाएगा, तभी जो है हमारी बिल्कुल परफेक्ट Achari bhindi बनके तैयार होगी। इस तरीके से आप अपने तड़कों को भून लीजिए अच्छे अच्छे से। देखिए तड़का जो है हमारा लाल होना स्टार्ट हो गया है। इसको आप मीडियम फ्लेम पे ही रखिए, गैस का फ्लेम हाई नहीं रखिए। तड़का जब हमारा परफेक्ट तरीके से तैयार हो जाएगा तो उसका कुछ इस तरीके से कलर आ जाएगा। अब हमने जो अपनी भिंडी को कट करके रखा था, भिंडी को हम इसमें ऐड कर देंगे। सारी भिंडी को डाल दीजिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हम भिंडी को डाल देंगे। अब हम इसको करछी की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स तेल के साथ जो हमारे मसाले हैं इस भिंडी में अच्छे से मिक्स हो जाने चाहिए, तभी इन मसालों का टेस्ट जो है हमारी भिंडी में आएगा और हमारी परफेक्ट तरीके से भिंडी बनके तैयार हो जाएगी। फ्रेंड्स Achari bhindi बनाने का यही तरीका है, आप इसको स्लो फ्लेम पे ही पकाइए, धीमे आंच पे। और अब हम इसमें अपने जो है नमक ऐड करेंगे, आधा छोटा चम्मच, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हम डालेंगे इसमें अपना हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डालने के बाद फ्रेंड्स अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर। धनिया पाउडर डालने के बाद अब हम डालेंगे इसमें गरम मसाला आधा छोटा चम्मच और आधा छोटा चम्मच हम डालेंगे इसमें कश्मीरी लाल मिर्च। ये तीखी नहीं होती है फ्रेंड्स, इसको हम कलर के लिए डालते हैं, जिससे हमारी सब्ज़ी दिखने में बहुत ही अच्छी दिखती है और जब सब्ज़ी अच्छी दिखती है तो खाने का भी उसको मन करता है।
हम मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अपनी भिंडी के साथ। मिक्स करने के बाद अब हम कढ़ाई को ढक देंगे। ढकने के बाद फ्रेंड्स हम इसको दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे ही पकाएंगे। इस तरीके से आप इसको ढक दीजिए और इसको अच्छे से पक जाने दीजिए। बीच-बीच में आप इसका कवर हटा के इस तरीके से आप इसको हिलाती जाइए, नहीं तो नीचे के मसाले जो हैं वो जल जाएंगे और ऊपर भिंडी हमारी कच्ची रह जाएगी और इसका टेस्ट भी ख़राब हो जाएगा। बीच-बीच में आप इसको इस तरीके से करछी की मदद से भी सब्जी को हिलाते रहिए, तभी जो है इसका परफेक्ट तरीके से स्वाद आएगा। देखिए फ्रेंड्स, अब हम दोबारा इसको कवर को खोल के इस तरीके से अपनी भिंडी को अच्छे से करछी की मदद से मिक्स कर लेंगे। देखिए भिंडी जो है हमारी अच्छे से गल चुकी है और ये बिल्कुल तैयार हो चुकी है सब्जी। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसको एक प्लेट में निकालेंगे। देखिए कितनी परफेक्ट तरीके से हमारी Achari bhindi तैयार हो गई है। अब हम थोड़े से धनिया के पत्ते इस तरीके से अपनी सब्जी पे डाल देंगे। सब्जी हमारी बहुत ही अच्छी बनके तैयार हुई है। देखिए मसाले भी इसमें परफेक्ट तरीके से अच्छे से पक चुके हैं और ये सब्जी हमारी तैयार है। अब आप इसको खाइए और एंजॉय कीजिए और मुझे ज़रूर बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबाइए।